दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है विनन्दा ने आपके अपने यूटूब चैनल आरेन इंस्ट्यूट लहाबाद में दोस्तों थमनल पर देख पा रहे हैं यूपे पुलिस कॉंस्टेबल भड़ती 2023 को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आ रही है आप देख पा रहे हैं नए वर्स में योगी सरकार का तोफा बिल्कुल अगर आप पुलिस भड़ती का इंतजार कर रहे थे तो कहीं ना कहीं आपके लिए वह इंतजार की घड़ी समाप्त होती है आप देख पा रहे हैं पेपर कटिंग आपके समक्ष लगी है नए वर्स में 40,000 पदों पर पुलिस कॉंस्टेबल भड़ती का तोफ़ा आपके बीच में दिया जा रहा है नीचे देख पा रहे हैं लिखा गया है नोटिफिकेशन आउट आविदन कबसे होगा लगातार ये कमेंट आपका आ रहा है अगर देखा जाए यह पुलिस कॉंस्टेबल की भड़ती जो है वो पिछले कई दिनों से आ रहे है कई दिनों से क्या अगर कहा जाए कई महीनों से आपके बीच में पुलिस कॉंस्टेबल भड़ती आ रहे है सिर्फ होड़ सिर्फ पेपर तक रसीमित रहे जाती है ठेक, आवेदन कब से होगा, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे योगितावा उम्र पर योगी सरकार का बड़ा ऐलान जो है और या योगी सरकार का बड़ा प्लाइन, इन सभी मुद्दो पर हम चर्चा करेंगे मैं नेवेदन आप सभी से करना चाहूंगा कि चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब रूड किजीगा चलिए सबसे पहले हम आपको इस पेपर कटिंग से रूबरू कराते हैं कि आपके समक्ष पेपर कटिंग लगी है आप देख पा रहें इसमें कहा जा रहा है इस वर्स पुलिस में 40,000 बढ़ती हैं इसके अंतरगत पुलिस बढ़ती को उपनिरिक्षक आरक्षिवा अन्य पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू ठेक इसके आगे कहा जा रह में उपनिरिक्षक वा सहायक उपनिरिक्षक के 1157 पदों पर भरती का परिडाम घोसित कर दिया गया बोर्ड ने चैनित भरतियों को नोवर्ट्स में उपहार दिया मुखी मंतरी योगी आधितनात के नर्देश पर पुलिस भरती बोर्ड विभिन अस्तर के लगबक 40,000 पुलिस के 839 कंप्यूटर ऑपरेटर के 693 आरक्षी नागरिक पुलिस के 26,210 फायर मैन के 1007 आरक्षी पीसी 8,445 वा जेल बार्डर के 1282 पदों समेत अन्य पदों पर भरती के लिए अधियाचन बोर्ड को उपलब्द कराए गये हैं इनकी भरती प्रक्रिया आरंब की गई है अब भरतियों के अनुसार लिपिक संवर्ग में कुल 1329 पदों के लिए वरती प्रक्रिया आरंब की गई थी जिसमें उपनरिक्षक गूपनी उपनरिक्षक गूपनी सतर गता 32 पर सहायक उपनरिक्षक लिखित 624 सहायक यानि आप देख पार हैं इसमें टोटल पदों का विवरन आपके बीच में कहा जा रहा है ठीक है अच्छा इसके अंतर के 70% अभ्यर्थी 60 वर्ट से कम आयो के हैं देखे यहां कहा चैनित 1107 अभ्यर्थियों के परडाम 9 वर्थ से एक दिन पहले सनिवार को घोशित कर दिया गया है उप्यूक्त अभ्यर्थी ना मिलने से 171 70 पद रिक्त रह गये हैं डीजी भर्थी बोर्ड आरके विस्वकर्मा के अनुसार 70% अभ्यर्थी 26 वर्थ से कम आयो के हैं डीजी भर्थी बोर्ड के अनुसार लिपिक समवर्ग में हुई भर्थी में चुने गए 288 अभ्यर्थी बेसी और 234 बीटेक वबीए के 272 जाए तो 234 या जो है 1157 पदों पर जो भर्थी प्रक्रिया आपकी हुई है कितने लोग इसमें नौकरी प्राप्त की है ठीक है अब यहां 40,000 का जहां तक सवाल है 40,000 का नोटिफिकेशन आपकी विश्च में कब जारी होगा देखिए अगर 40,000 की बात करें आप से तो यह 40 जारी की बढ़ती की प्रक्रिया जो आप से कही जा रही थी वह फिलाल के लिए इसमें तो यहां नहीं कहा गया है कि नोटिफिकेशन आपका कब जारी किया जाएगा लेकिन यह उमीद जताई जा रही है कि फरवरी से मार्च तक आपके यहां 40,000 पदों की बढ़ती की प्र जो है वो प्रारंब कर दी जाएगे ठीक है योगिताब वा उम्र क्या होगी देखी उम्र पर पहले ही जो है अगर देखा जाए तो सरकार के द्वारा यह ऐलान कर दिया गया है कि आपको इस क्राइटेरिया यानि अगर कहा जाए उम्र पर कोई भी शूट नहीं दी थे कि उम्र में कुछ न को छूट मिलने चाहिए क्योंकि पिछले कई सालों से पुलिस भड़ती नहीं आई है ठेक है इस वजह से आप जो है पुलिस इसमें उम्र की कुछ वरियता माग रहे थे लेकिन अगर देखा जाए सरकार सभी चीजों को दर किनार गड़ते वे उम् करते हैं आज की वीडियो से आप संतुष्ट होंगे प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा सेर कीजिएगा चैनल पर पहले बार विजट किया हैं तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब यरूर कीजिएगा